हेलो दोस्तों, आज डेट है 8 फरवरी 2022। एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ daily pib analysis के साथ। चलिए आज का पहला आर्टिकल देखते हैं। तो हमारे minority affairs minister Mukhtar Abbas Naqvi ji द्वारा एक चादर चढ़ाई गई है अजमेर शरीफ दरगाह राजस्थान में। किसके बिहाफ पर? प्रधानमंत्री मोदी जी के बिहाफ पर। देखिए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इनकी 810वीं पुण्यतिथि है, 810वीं। उसी के मौके पर जो मुख्तार अब्बास नकवी जी हैं, इन्होंने चादर चढ़ाई है अजमेर शरीफ दरगाह पर। और बाकी ये राजनीतिक हो जाएगा कि प्रधानमंत्री मोदी जी के बिहाफ पे क्यों चढ़ाई है, उन्होंने खुद नहीं चढ़ाई, क्यों नहीं चढ़ाई, क्या रीज़न था? जब वो अयोध्या में जा सकते हैं, रामानुजाचार्य जी के टेम्पल पे जा सकते हैं, वाराणसी में आरती कर सकते हैं, तो यहाँ पे चादर क्यों नहीं चढ़ा सकते हैं? ये पॉलिटिकल हो जाएगा, ठीक है। और इसको आपको नहीं लिखना है आंसर राइटिंग में, ये तो आपको पता ही है, आपको न्यूट्रल रहना है क्योंकि आपको नंबर बहुत अच्छे चाहिए। चलिए देख लेते हैं। Minority affairs minister Shri Mukhtar Abbas Naqvi ji द्वारा प्रधानमंत्री मोदी जी के बिहाफ पर अजमेर शरीफ दरगाह में चादर चढ़ाई गई है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की 810वीं पुण्यतिथि पर। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, देखिए इनका जन्म ईरान में हुआ था 1141-42 के आसपास, और ये गुलाम वंश के साथ जो दिल्ली सल्तनत का टाइम था, इल्तुतमिश के शासन के दौरान दिल्ली पहुंचे थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ये याद रखिएगा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके समय दिल्ली पहुंचे थे? इल्तुतमिश जी के, इतना याद रखिएगा जी, सॉरी, इल्तुतमिश के टाइम पर, ठीक है। 13वीं सदी में ये इंडिया में बहुत फेमस हो गए और सुन्नी इस्लाम में जो सिलसिला परंपरा चलती है सूफीज्म की, उसमें चिश्ती सिलसिला जो था उसको स्थापित किया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने। अजमेर में रहे और वहीं पर निधन हो गया ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का। तो सूफी ट्रेडिशन में जो चार सिलसिले हैं उसमें चिश्ती जो सिलसिला है वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती द्वारा शुरू किया गया है। देखिए जो चिश्ती सिलसिला है वो लव, टॉलरेंस और ओपननेस को प्रमोट करता है। बाकी आपको पता ही है चार सूफी सिलसिले हैं इंडिया में, चिश्ती, कादरिया, सोहरावर्दी और नक्शबंदी। चिश्ती की शुरुआत किसने की? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने, इतना याद रखिएगा। बाकी आप पढ़ लीजिएगा सब सिलसिलों के बारे में। मेरा टारगेट ये है कि आपको इनके विषय में जानकारी देना। थोड़ा सा आप सेल्फ स्टडी करेंगे तो आपको मिल जाएगा कि अकबर के समय कौन था, बाबर के समय कौन था और कौन सा सबसे हार्ड सिलसिला था, ठीक है। लेकिन चिश्ती बहुत सॉफ्ट था, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने इसकी शुरुआत की थी। अजमेर शरीफ दरगाह ये कब बनी थी? जब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जी की डेथ हो गई थी 1236 में, तो उन्हीं की समाधि पर ये अजमेर शरीफ दरगाह बन गई। यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक और अकबर जैसे शासक जो है विजिट भी कर चुके हैं। और इन दोनों शासकों की खास बात क्या रही, इन्होंने अपनी जो कैपिटल है उसको स्थानांतरित करने की कोशिश की है, या इनके समय में स्थानांतरित हुई जरूर है।
नेक्स्ट आर्टिकल है, हमारे कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल जी ने कहा है कि जो बजट आया दो हज़ार बाईस तेईस का, ये बहुत फ्यूचरिस्टिक बजट है, इसकी वजह से इंडिया फ्यूचर में बहुत ग्रोथ करेगा। तो देख लेते हैं भाई क्या कहा है इन्होंने। श्री पीयूष गोयल जी ने कहा है कि जो आने वाला बजट है, जो हमारा बजट है, सॉरी आने वाला नहीं, जो आ गया है बाईस तेईस के लिए, ये मैक्रो माइक्रो इकोनॉमिक जो कंसर्न है उनको एड्रेस करता है और इंडिया के इंक्लूसिव, यानी क्या बोलते हैं उसको, इंक्लूसिव को मुझे Hindi नहीं याद आई, सॉरी उसकी, ठीक है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट पर फोकस करता है। तो एक समान रूप से डेवलपमेंट हो चुके आपका, इस पर फोकस करता है हमारा बजट। बजट ने ये दिखाया है कि इंडिया को फ्यूचर के लिए कैसे रेडी रहना चाहिए, ठीक है। बाकी अगले 25 वर्षों का प्लान लॉन्च किया गया है जिसको आप अमृतकाल कहते हैं। पचहत्तरवीं सालगिरह से सौवीं सालगिरह के बीच में जो प्लान होगा उसको कहा गया है अमृतकाल। चार पिलर हैं, पीछे वाले लेक्चर देखिए आप पीआईबी के, उसमें कहीं ना कहीं आपको पढ़ाया गया है अमृतकाल के विषय में और चार पिलर्स के विषय में। श्री पीयूष गोयल जी ने यह कहा कि पीएम गति शक्ति नेशनल प्लान ये क्या करेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को बहुत थ्रस्ट देगा। भाई कैसे देगा पीएम गति शक्ति नेशनल प्लान? क्योंकि देखिए पीएम गति शक्ति नेशनल प्लान ये हिंड्रेंसेस को, जैसे फाइल कोई अप्रूव नहीं हो रही है, किसी एक मिनिस्ट्री ने दूसरी मिनिस्ट्री का कुछ प्रोजेक्ट रोक रखा है, इन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लॉन्च कर दिया गया है। उसके अलावा पेंडेमिक भी चलता रहा, लेकिन इंडिया का सर्विस एक्सपोर्ट दनादन बहुत बेहतरीन तरीके से चलता रहा। 240 बिलियन डॉलर का सर्विस एक्सपोर्ट हो चुका है इंडिया में, और हमारा जो मर्केंटाइल एक्सपोर्ट है वो लगभग 334 बिलियन डॉलर के आसपास हो चुका है, जनवरी तक की बात कर रहा हूं मैं। यहाँ देख लीजिए, इंडिया स्टेम ग्रेजुएट के मामले में, यानी science technology engineering mathematics graduate के मामले में सेकंड नंबर पर है। इंडिया को सिर्फ स्टार्टअप्स को ही प्रमोट नहीं करना चाहिए, बल्कि रिसर्च डेवलपमेंट और इनोवेशन हब को भी प्रमोट करना चाहिए। हाल ही में जो बजट आया था उसमें बताया था इंडिया की स्टार्टअप कैपिटल चेंज हो गई है। पहले कौन सी थी? बेंगलुरु, अब कौन सी है? दिल्ली। अच्छा, वर्ल्ड की स्टार्टअप कैपिटल क्या मान लें हम? सिलिकॉन वैली जिसको कह रहे हैं आप, कैलिफोर्निया, हाँ वही ठीक है। जो हमारे पीयूष गोयल जी हैं उन्होंने ये भी कहा है कि जो कैपिटल स्पेंडिंग है इसको साढ़े दस लाख करोड़ के आसपास कर दिया गया है इस बार के बजट में। इससे क्या होगा? इससे जो मल्टीप्लायर इफेक्ट लागू हो जाएगा तीन से चार गुना, यानी दस रुपए खर्च करके हम चालीस रुपए कमाएंगे। कैसे? पहली बात तो जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेगा, डिमांड को बढ़ाएगा और लोगों को फायदा पहुंचाएगा। ये साढ़े दस लाख करोड़ का कैपिटल एक्सपेंडिचर। बाकी पीएम गति शक्ति स्कीम के विषय में पढ़ लीजिए। ये एक तरह का डिजिटल प्लेटफॉर्म होगा जिसमें सोलह मिनिस्ट्री शामिल होंगी, खास करके रेलवे और रोडवे, क्योंकि इन्हीं का पंगा फंसता है। कहीं रेलवे वाले जो है ब्रिज नहीं बनने देते हैं, कहीं रोड जो है रेलवे को निकलने नहीं देती है।
तो अगर ये इंटरकनेक्शन रहेगा तो ये जो प्रोजेक्ट रुक जाते हैं अचानक से 20-20 साल तक पास नहीं होते हैं कि भाई डिफेंस मिनिस्ट्री ने रेलवे का काम रोक दिया या रेलवे ने डिफेंस मिनिस्ट्री का काम रोक दिया, रेलवे का काम, तो इंटरकनेक्शन हो जाएगा ना मिनिस्ट्री में, कोई प्रोजेक्ट कहाँ पे अटका है, क्या कर सकते हैं, उसके लिए कैसे सॉल्व होगा, ये जल्दी से जल्दी अप्रूव हो जाएगा। तो पीएम गति शक्ति एक तरह का डिजिटल प्लेटफॉर्म होगा, 16 मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व रहेंगी। इवन जो आपका नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन प्रोजेक्ट था 2019 का, एक लाख सॉरी 110 लाख करोड़ का था, 110 लाख करोड़ था आपका नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन प्लान, इसको भी गति शक्ति स्कीम में मर्ज कर दिया गया है। गति शक्ति स्कीम आप देखिए 2024-25 तक इंप्लीमेंट की जानी है। बहुत सारे टारगेट हैं, देखिए 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनने हैं और 2 नए डिफेंस कॉरिडोर बनने हैं, 38 इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर बनने हैं, 109 फार्मा क्लस्टर बनने हैं। जो टोटल कार्गो हैंडल कैपेसिटी है इंडिया के पोर्ट की, उसको सत्रह सौ उनसठ मिलियन मीट्रिक टन करना है। कितना? Million metric ton. 200 एयरपोर्ट बनने हैं, फोर जी कनेक्टिविटी सभी गाँवों में पहुंचानी है, 17,000 किलोमीटर की गैस लाइन, गैस पाइपलाइन बननी है। बाकी आप ये शिपिंग मिनिस्ट्री के लिए टारगेट देख लीजिए आप एक बार कि जो नेशनल गति शक्ति नेशनल प्लान है शिपिंग मिनिस्ट्री के लिए देखिए, अभी जो हमारा कार्गो कैपेसिटी है इंडिया की बारह सौ बयासी million metric ton per annum है, इसको सत्रह सौ उनसठ million metric ton per annum करना है। तो ये हमारा है नेशनल गति शक्ति प्लान, 16 मिनिस्ट्रीज इन्वॉल्व है और टारगेट आपको पता ही है 2024-25 तक के लिए रखा गया है। बाकी प्रधानमंत्री मोदी जी ने इक्रीसेट की स्थापना के 50 वर्ष हो गए हैं, इस पर बधाई दी है। साथ ही साथ दो, दो रिसर्च फैसिलिटीज़ का इनॉग्रेशन किया है हैदराबाद में ही। हैदराबाद में क्यों किया है? क्योंकि हैदराबाद में गए थे और स्टैचू ऑफ इक्वलिटी इसका इनॉग्रेशन किया था। 216 फीट ऊंचा हमारा स्टैचू ऑफ इक्वलिटी बना है और इसके विषय में हम लोग Current Affairs में पढ़ चुके हैं। हो सकता है एक दो दिन में आपको पीआईबी में देखने को मिल जाए, क्योंकि पीआईबी में 2 दिन डिले से लेता हूँ, 2 दिन दो लेट कवर करता हूँ, ठीक है। और वैसे भी संडे था बीच में तो थोड़ा सा और डिले हो गया ये। प्रधानमंत्री मोदी जी ने एड्रेस किया है पूरे देश को इक्रीसेट के 50वीं एनिवर्सरी पर। इक्रीसेट कहाँ है? International crop research institute for semi arid tropics, कहाँ है? हैदराबाद में है। इन्होंने बताया कि क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए इक्रीसेट बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहा है। उसके अलावा एक रिसर्च फैसिलिटी भी स्थापित की उन्होंने जो क्लाइमेट रिजिलियंट रिसर्च को बढ़ावा देती है। दो फैसिलिटीज़ का इनॉग्रेशन किया गया है, एशिया और सब सहारन अफ्रीका के फार्मर्स को हेल्प करेगा। तो इक्रीसेट हैदराबाद में है, ठीक है। ये सेमी एरिड ट्रॉपिक्स पर रिसर्च करता है, उससे रिलेटेड फसलें कैसे बनाई जा सकती हैं। देखिए इंडिया में 15 एग्रो क्लाइमेटिक जोन है, कितने? 15 एग्रो क्लाइमेटिक जोन है और इंडिया में 6 सीजन आते हैं, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि back to basic march to pass क्या march to future, sorry, back to basic march to future, हमें इस पर ध्यान देना चाहिए ताकि जो फार्मर्स हैं उनको हमारे क्लाइमेट चेंज से बचाया जा सके। इन्होंने कहा इंडिया में जो 80% फार्मर्स हैं वो स्मॉल एंड मार्जिनल हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनके लिए फोकस कर रही है। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि self reliance in edible oil, देखिए national mission for self reliance in edible oil ये लॉन्च किया गया है, आपको पता ही है। पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि जो पाम ऑयल एरिया है इसको 6 लाख हेक्टेयर के आसपास और इंक्रीज करना। अभी 3.5 लाख के आसपास है, 6.5 लाख और हेक्टेयर कर देंगे तो 10 लाख हेक्टेयर के आसपास आपका पाम ऑयल कल्टीवेशन एरिया हो जाएगा। फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने कहा कि जो कोल्ड चेन स्टोरेज कैपेसिटी है 35 मिलियन टन के आसपास करना और 1 लाख करोड़ का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बनाया गया है, याद रखिएगा। ये देख लीजिए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, जो आपका आत्मनिर्भर भारत पैकेज था 20 लाख करोड़ का, उसी में से 1 लाख करोड़ का आपका एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है। 13 वर्षों तक के लिए लॉन्च किया गया, 2032-33 तक के लिए। 1 लाख करोड़ जो एलिजिबल बेनिफिशरीज हों उनको ही दिया जाएगा। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के तहत इंटरेस्ट सबवेंशन भी दिया जाएगा, एनुअली 3%, मैक्सिमम 2 करोड़ तक के लोन को दिया जाएगा और 7 वर्षों से अधिक नहीं दिया जाएगा। बाकी आप इक्रीसेट के विषय में जान लीजिए। इक्रीसेट हैदराबाद में है, 1972 में इसकी स्थापना की गई थी फोर्ड एंड रॉकफेलर फाउंडेशन द्वारा। बस इतना ही काफ़ी है हमारे लिए, और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं। देखिए Indian footwear and leather development programme, इसको कुछ समय के लिए बढ़ा दिया गया है, 1700 करोड़ रुपए अप्रूव कर दिए गए हैं cabinet committee on economic affairs द्वारा। मेरे ख्याल से कैबिनेट ने क्या किया है, जो हमारा Indian footwear leather and accessories development programme है इसको बढ़ा दिया गया है 31 मार्च 2026 तक। 1700 करोड़ रुपए इसके लिए दे दिए गए हैं। तो Indian footwear and leather development programme 2021-22 तक के लिए इम्प्लीमेंट हो रहा था, लेकिन अब इसको 2026 तक के लिए बढ़ा दिया गया, 1700 करोड़ भी दे दिए गए हैं। ये Indian footwear leather development programme जो था इसको 2600 करोड़ के साथ लॉन्च किया गया था 3 फाइनेंशियल ईयर के लिए, 2017-18 से 19-20 तक। बाद में इसको धीरे धीरे बढ़ाता गया, बढ़ाते गए हम लोग। ये Indian footwear leather and accessories development programme ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। पर्पस क्या है? लेदर सेक्टर में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना। अच्छा, ये जो I F L A D P है आपका, मतलब Indian footwear leather and accessories development programme, ये 2017 के आसपास लॉन्च हुआ था, ये आपको याद रखना है। वर्तमान में बात करें अगर लेदर इंडस्ट्री की इंडिया में, तो इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है आफ्टर चाइना। लगातार देखेंगे आप तो लगातार जो है टॉप 10 फॉरेन एक्सचेंज अर्नर्स में बना रहता है हमारा लेदर इंडस्ट्री, यानी टॉप 10 ऐसे उद्योगों में से है जो सबसे ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज अर्न करते हैं।
देखा जाए तो रॉ मटेरियल वर्ल्ड का जो है बहुत बेहतरीन पाया जाता है हमारे यहाँ, क्यों? क्योंकि कैटल और बुफेलो की पॉपुलेशन तो है ही हमारे इंडिया में, ठीक है। वुमेन एम्प्लॉयमेंट जो है बहुत ज़्यादा लेदर इंडस्ट्री में पाया जाता है, लगभग थर्टी परसेंट शेयर। खास बात क्या है, इंडिया का जो सबसे ज़्यादा यंगेस्ट वर्कफोर्स इन्वॉल्व है वो लेदर इंडस्ट्री में इन्वॉल्व है। लेदर इंडस्ट्री के जो वर्कफोर्स की पॉपुलेशन है वो fifty five percent thirty five year के नीचे है, तो इसी लेदर इंडस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोग्राम, देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ डिसीजन लिया है, देख लेते हैं क्या है। यहाँ पढ़ लीजिए, पहली बार क्या हुआ है, ड्रोन्स के द्वारा ट्रांसपोर्ट किया गया है लकाडोंग टर्मरिक का। कहाँ पर? मेघालय वेस्ट जयंतिया हिल्स। लकाडोंग टर्मरिक बहुत फेमस है, मेघालय की हाईएस्ट कुरकुमिन कंटेंट पाया जाता है सेवन टू नाइन परसेंट, ठीक है। तो लकाडोंग टर्मरिक कहाँ की? मेघालय ईस्ट जयंता हिल्स। यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट स्कीम, जो one district one product mission है, इसको टेक्नोलॉजी बूस्ट प्रोवाइड करने की कोशिश की है। Department of promotion for industry and internal trade, इसने लकाडोंग टर्मरिक को one district one product scheme के तहत लिस्ट कर दिया है। पहली बार एक फ्लाई ऑफ इवेंट किया गया है इसका टर्मरिक का, ईस्ट वे सॉरी ईस्ट या फिर वेस्ट जयंतिया हिल्स, जो भी अभी आपको पढ़ाया मैंने वो देख लीजिए यहाँ, हाँ वेस्ट जयंतिया हिल्स में। तो वेस्ट जयंतिया हिल्स एक डिस्ट्रिक्ट है, one district one product scheme के तहत इसको लिस्ट कर दिया जाएगा लकाडोंग टर्मरिक को। देखिए कुर जो हल्दी में कुरकुमिन पाया जाता है जिसके से ये येलो कलर होता है, वो ट्रेडिशनल इंडिया में काफ़ी समय से यूज, यूज़ किया जा रहा है और इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ये जो लकाडोंग टर्मरिक है वेस्ट जयंतिया हिल मेघालय में पाई जाती है, वर्ल्ड की फाइनेस्ट वैरायटी है जो कि हाईएस्ट कुरकुमिन कंटेंट रखती है सेवन टू नाइन परसेंट। वैसे बाकी जो वैरायटीज है उसमें थ्री परसेंट ही कुरकुमिन रहता है। तो ये जो लकाडोंग टर्मरिक है ये वेस्ट जयंतिया हिल जो डिस्ट्रिक्ट है उसकी इकोनॉमी को तो बूस्ट कर ही सकता है। मेघालय ने लकाडोंग टर्मरिक के लिए क्या किया है, जीआई टैग अप्लाई किया है। जीआई दस वर्षों के लिए मिलता है, ये याद रखिएगा। बाकी यहाँ पर देख लीजिए एपिडा भी इसको प्रमोट कर रहा है लकाडोंग टर्मरिक को। तो India is the largest producer है किसका, टर्मरिक का, एज पर एपिडा 2019। इंडिया ने क्या किया 2018 में 236.5 मिलियन वर्थ की टर्मरिक को एक्सपोर्ट किया। ये इतना रटने की जरूरत नहीं है। हाँ ये देख लीजिए वर्ल्ड का लार्जेस्ट टर्मरिक प्रोड्यूसर, एक्सपोर्टर और इम्पोर्टर है कौन, इंडिया। एक्सपोर्टर भी है, प्रमोटर भी है, इम्पोर्टर भी हो, ठीक है। बाकी आप देख लीजिए इंडिया जो वर्ल्ड की टर्मरिक का 78% प्रोड्यूस करता है। ये हमारे जो नरेंद्र सिंह तोमर जी, उन्होंने राज्यसभा में भाषण में कहा था टोटल टर्मरिक का 78% इंडिया में पैदावार होती है। बाकी आपको ये रटने की जरूरत नहीं है। हाँ one district one product scheme ये एक जापानीज बिजनेस कॉन्सेप्ट है जो 1979 के आसपास फेमस हुआ था। ये आपसे पूछ सकते हैं one district one product scheme कौन सी कंट्री का कॉन्सेप्ट है? जापानीज कॉन्सेप्ट है। इंडिया में इसको यूपी गवर्नमेंट ने प्रमोट किया 2018 के आसपास। तो यूपी फर्स्ट इंडियन स्टेट था जिसने one district one product scheme को इंप्लीमेंट किया। लकाडोंग टर्मरिक अभी जीआई टैग नहीं मिला है, वेस्ट जयंतिया हिल मेघालय। तो आज इतने ही आर्टिकल थे, देखिए कम टाइम की वीडियो हो गई, आज आप इंजॉय करिए। मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए केयर, गुड।